हेलो आल अब गर्मिया शुरू हो गई है और गर्मियों में जो सबसे ची ड्रिंक होती है पीने के लिए वो होती है आम पना तो आज बनाने जा रही हूँ मैं आम पना आम पना बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक आम और ले लिया है पुदीना इसमें सिर्फ इतने ही इंव मैंने चील लिया है अब इसको बस रफली काट लेते हैं यह आम मैंने काट लिया है अब इसको एक उपर में बॉइल कर लेते हैं तो बॉइल करने के लिए मैं इसको इसमें कर देती हूँ अब इसमें डाल दूँगी मैं 2 टेबल इस्पून चीनी यह 15 एमल का एक इस्पून है तो यह मैंने 2 इस्पून डाल दूँगी मैंने इसमें चीनी कम ही डाली है क्योंकि ये आम मैंने लिया है तोटापरी और तोटापरी आम भी तhठा मीठा ही होता है तो बस अब ये डाल दिया है और एक कप ले लिया है मैंने पानी ये भी इसमें कर देती हوں और इसको गैस को रख देती हूँ और एक विसल आने का वेट करेंगे एक विसल के बाद गैस बंद कर देंगे कूकर को मैंने फुल आज पे रख दिया है और एक विसल आने का वेट करूँगी यह फुल फ्लेम पे एक विसल आ चुकी है जब मैं गयास बंद कर देती हूं और फ्रेशर निकलने दूँगी, दिखिए इसका फ्रेशर निकल चुका है, अब मैं इसको एक और बटर में निकाल लूँगी और इसको ठंडा होने देंगे, ये पेस्ट हमारा ठंडा हो चुका है, शुगर और उसका आम का, अब इसको हम एक मिक्सी के जाल में कर लेते हैं, और साथ में ये पुदीना के पत्ते, ये भी इसमें ही कर देते हैं, और इसको पीस लेते हैं, ये देखिए ये पेस्ट हमारा तयार हो चुका है, इस पेस्ट को अगर हम इसी तरीके से फ्रिज में रख दें, तो अराम से वन वीक तक ये जब भी पना बनाना हूं तो निकाला और उसमें पानी MIX किया नमक MIX किया जीरा पाउडर मिक्स किया और बना के तयार कर लिए मैं यह इसमें एक बटल में निकाल लेती हूँ मैं यह सारा बना की तयार कर रहे हूँ तो इसमें मैं मिक्स कर लूँगी पानी जितना भी पतला हमें पीना है हम उतना पतला इसको तयार कर लेते हैं मैंने पानी को इसमें मिक्स कर लिया है अब मैं इसमें डाल देती हूं कुछ मसाले, आधा चम्मच मैं इसमें डाल दूँगी नमक, आधा चम्मच ही डाल दूँगी इसमें मैं काला नमक, और आधा चम्मच ही मैं डाल दूँगी इसमें भुना जीरा पाउडर और इन सब को भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते है अब इसको इस तरीके से उचाल के mix कर लेते हैं जिससे यह अच्छी तरीके से mix हो जाएगा यह देखिए आम पना बनके बिल्कुल तयार है इसको इसी तरीके से फ्रिज में रख दें और उसके बाद ठंडा करके पिएं ठंडा ठंडा बहुत अच्छा लगता है यह देखिए आम पना बनके बिल्कुल तयार है आप भी इसी तरीके से बनाईए और गर्मियों का आनन्द उठाइए गर्मियों की सबसे healthy drink होती है यह हमारी body को तरो ताजा रखती है हमें heat से बचाती है लू से बचाती है आप भी इसी तरीके से बनाईए और अपने comment मेरे सा share कीजिए मेरे वीडियो आपको कैसे लगते हैं उसे भी बताइए वीडियो अच्छा लगे तो like कीजिए share कीजिए मेरे चैनल को subscribe कीजिए मेरी वीडियो आखियो तक देखने के लिए धन्यवाद बाबाई